बच्चों लोग, इस क्वेश्चन में आपका एक फिनॉल दिया हुआ है एंड एक एसिड दिया हुआ है, का, आपके पास एरोमेटिक Carboxylic Acid है। अब बोला इनको सेपरेट करने के लिए कौन सा रिएजेंट यूज करेंगे, तो ध्यान देंगे इन दोनों को सेपरेट करना है तो सिंपली आपको इन चारों में से आपको यूज करना है sodium bicarbonate, क्योंकि sodium bicarbonate में आपका जो एरोमेटिक Carboxylic Acid है डिजॉल्व कर जाएगा, क्योंकि आपस में रिएक्ट कर सकता है, तो ये अलग हो सकता है, बट आपका sodium bicarbonate के साथ फिनॉल का रिएक्शन ऑकर नहीं करेगा, तो इसमें ये डिजॉल्व नहीं करेगा, ठीक। तो आपका इस तरीके से फिनॉल एंड Carboxylic Acid को आप क्या कर सकते हो, सेपरेट आउट कर सकते हो। तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा डी। तो बच्चों ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन। मूव करता हूँ नेक्स्ट क्वेश्चन पे।